इस वक्त की बड़ी जनकारी सामने आ रहे जहाँ पर सल्मान खान को धमकी देने वाला गिरफतार हुआ है नोड़ा से मुंबई पुलिस ने उसे हिरासत मिल गया है बेश साल की युवक की पहचान गुर्फान खान के रूप में हुई है युवक का इरादा पैसे की उभाई करने था दिशान सिधगी को फोन किया था सिधगी को फोन करके सल्मान खान को धमकी दी थी आरूपी को नोड़ा के सेक्टर 49 थाना से गिरफतार किया गया है गुर्फान बरेली जिले कर रहने वाला है पुलिस ने उसके फोन को भी अपने कबजे में ले लिया है और आगे की जाच की जा रहे है तो इस वक्त की बड़ी जानकारी सामने आ जहाँ पर सल्मान खान को धमकी देने वाला गिरफतार हुआ है नोड़ा से मुंबई पुलिस ने उसे हिरासत में लिया है 20 साल की युवक की पहचान गुर्फान खान के रूप में हुई है युवक का इरादा पैसे की उगाई करने था दिशान सिद्धगी को फोन किया था सिद्धगी को फोन करके सल्मान खान को धमकी दी थी आरूपी को नोड़ा के सेक्टर 49 थाना से गिरफतार किया गया है गुर्फान बरेली जिले के रहने वाला है पुलिस ने उसके फोन को भी अपने कबजे में ले लिया है और आगे की चांच की जा रहे है तो इस वक्ती बड़ी जानकारी सामया जहां पर सल्मान खान को धमकी देने वाला गिरफतार हुआ है